एक ऐसा हाथसा जिसने एक किसान की पूरी की पूरी सोच को बदल डाला और उसे भी सोयम महादेव का बहुत बड़ा भक्त बना दिया नौशकार दोस्तों हमारे यूटीब चनल में आप सबी कहान लिक स्वागत है आज हम बात करें जा रहे हैं एक किसान की और उस किसान के साथ हुई एक खास घटना की जिसके बाद वैब सोयम महादेव का एक बहुत बड़ा भक्त बन गया आखर क्या हुआ उसके साथ चली आज किस खास वीडियो में हम यही जानते हैं अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तो इस बात की चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करें और पैला आइकन ज़रू दबाएं अगर ऐसी ही खास लेटर स्ट अबड़ेटिट वीडियो आपको जानने और सुनने को मिलती रहें नुशकर दोस्तो मेरे नाम सुक्विंदर सिंग है और मैं हर्याना का रहने वाला हूँ दोस्तो मैं महादेव का बहुत बड़ा भक्त हूँ और बाबा की किर्वा से सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा है मैं एक किसान हूँ और काफी समय से महादेव का एक बहुत बड़ा भक्त बन चुका हूँ दोस्तो आज मैं आपके साथ अपनी एक सची कहानी साजा करने जा रहा हूँ जो मेरे साथ हाल फिलाल में हुई दोस्तो 15 नवंबर 2020 की बात है जब मैं हर्याना में था दोस्तो इनसान होने के साथ में एक अंताता भी हूँ मैं किसान हो मैं भी इसी कारण से हर्याना के बाहर अपने खीत का नाच सब्लाई करता हूँ और हर साल की तरह इस साल ये काम थोड़ा सा कठीन हो गया क्योंकि इस बार देश भर में किसानों ने दिल्ली के सारे बॉर्डर पर जो एक बिल पारित किया गया उसके कारण दिल्ली और हर्याणा के सारे बॉर्डर सील हो गये थे हमें रोजाना एक ट्रॉली सब्जी हर्याना बोटर से बाहर बेचनी पड़ती है। मैंने बाबा का नाम लेकर हर्याना से बाहर सब्जी बेचने का प्लैन बनाया। और अपनी एक ट्रॉली को सब्जी के साथ ही बेच दिया। मैंने काफी सोच समझकर अपनी सबजियों की ट्रॉली को अपने स्ट्रेट के बाहर पिछ을 था क्योंकि अगर्मै डियों को नहीं भीहेशता तो मेरे सारी के सारी सबजी कर दो दो धर में पड़ी पड़ी ख्राब हुजाती है अगर मैं सब्जी को हर्यांब मार्केट से पोचा पाता तो सब्जी को मुझे पैसा भी नहीं मिलता और मेरी सब्जिया क्रेबन 29गंते के बाद बाबा की किरपास मेरी सब्जी की ट्रोली हर्याना बॉर्टर को पार्दर के दिल्ली तक पहुँच गई और इस एक सबजी की ट्रॉली में थोड़ी सी उम्मीद मेरे अंदर बन चुकी थी कि अब मुझे पैसो की मारा मारी नहीं जहनी पड़ी करीबन 30 मिनट के बाद मुझे मेरे ड्रैवर का कॉल आया और उसने जो मुझे खबट सुनाई उसके बाद दोस्तों मुझे ऐसा लगा कि मेरे पैनो तले जमीन के सक चुकी है मेरे ड्रैवर ने बताया कि वह दिल्ली के सिंदू बॉर्डर तक सही सनामत पहुँच गया था उसके बाद उसे किसानों की भीडने दिल्ली में एंट्री नहीं करने थी जिसकी वज़े से वो दिल्ली में ही एंट्री नहीं कर पाया बहुत कोशिश करने के बाद जब उसने ट्रॉली को बॉर्डर से आगे ले जाने की कोशिश की तो इतने में ही उसके हाथ से कंट्रोल छूट गया और हमारी सब्जियों के सारी ट्रॉली पलट गई ये सुनकर तो मेरा पूरा का पूरा बदन काम उठा मैं भी होश हो गया मुझे इतना बड़ा सत्मा लगा कि मैं 30 मिनट तक भी होश रहा जब मुझे होश आता है तब महादेव की करपा से सब कुछ एकदम बढ़िया हो गया मेरे ड्राइवर दिल्ली बॉर्डर क्रॉस करके ह वापस आ रहा था दोस्तों मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिरी ऐसा हो क्या गया कि अभी जो दिल्ली बॉर्डर पर हम पार नहीं कर पा रहे हैं वह आखिर हमने कैसे कर लिया मेरे ड्राइवर ने कैसे किया तक्रीबन दो घंटे इंतजार करने के बाद जब ड्र थी असफमने की त्रॉली बॉर्डर में पहुंचने से पहले ही बेग्ती गई और ड्राइवर ने मुझे बताए जब हाली ट्रॉली लेकर वापस आ रहा थो आचानक से ड्रॉली पनट गई और ड्रेवर किसी तरह टॉली से कूद गया इतने ही ड्राइवर ने देखा कि ब आप सीधी घड़ी है। मुझे ये कुछ और नहीं बलकि सोयम महादेव का हिचमत का लगा। मैंने मन ही मन महादेव का धन्यवात किया। मैंने अपने घर में महादेव के नाम का बहुत बड़ा भढ़ारा भी करवाया। दोस्तो हम किसान है अमान दाता है लेकिन हमारे अंदाता महादेव है वो भगवान है वो परम शक्ति है जो हमें हर संकट से बचा लेते हैं तो दोस्तों अगर आपको हमारी एक खास चान कारिये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर अवश्य करें